भारतीय संस्कृति की चरित्र गाथा। इस चरित्र की सफर में हम एक और मोरपीछ समर्पित करने जा रहे हैं। चौदह सौ पंद्रह साल पहले की सुनसान रात्रि थी, तुच्छ लगता था। अंधेरी रात्रि में भी विद्या का तेज दिखाई दे रहा था। विद्या के लिए अत्यंत प्रेम और तत्वनिष्ठा उनके जीवन में मिल गई थी। उसका नाम था Kumarilbhatt. पतित पावनी गंगा के पानी में नहाने गए, इतने में दूर से किसी के रोने की आवाज़ सुनाई दी। एक समय में जिसका अत्यंत गौरव था, एक समय में लोग मस्तक पर धारण करते थे, वो महान संस्कृति माँ संस्कृति का रुदन था, जिसकी उपासना करने में ऋषि मुनि और अपना गौरव समझते थे। वो समय की महान संस्कृति, वैभव संपन्न संस्कृति आज निर्बल अवस्था में रुदन कर रही थी। वो समय ही ऐसा था। राजाओं ने बुद्ध धर्म अपनाया था, बौद्ध धर्म का साम्राज्य था। बुद्ध धर्म के भगवान बुद्ध ने जगत को नैतिक जीवन समझाया था। खत्म हो रहे नैतिक मूल्यों को अत्यंत प्रभावी रूप से खड़े किए। बुद्ध के जाने के बाद उसके सांप्रदायिक अनुयायियों ने वेदों की उपेक्षा की, मूर्ति पूजा को उड़ा दिया, यानी मूर्ति पूजा के विचार को समाज में से उड़ा दिए। तत्कालीन राजाओं ने बुद्ध धर्म अपनाया, पंडितों ने राजा का राजश्री स्वीकारा, विरोध नहीं किया। पंडितों के पीछे समाज को भी पता नहीं चला कि कब बौद्ध धर्म को मानने लगे। Kumarilbhatt ने रुदन करती माँ संस्कृति को सांत्वना दी, माँ मैं वैदिक संस्कृति फिर से खड़ी करूँगा, अगर नहीं हो सकता तो मैं देह त्याग करूँगा। बुद्ध अवतार के बाद बुद्ध संप्रदाय ने खड़े किए क्षणिक मायावाद और वांग्मय का Kumarilbhatt ने पूरा अभ्यास किया। सोचा कि पंडितों के साथ शास्त्रार्थ करके पराजित करेंगे और पराजित होने वाले पंडित वैदिक विचारधारा अपनाएंगे और विचारधारा बदलते ही लिखावट भी बदलेगी, वैदिक संस्कृति की सत्यता समझेंगे। ये सोच के सब पंडितों के साथ शास्त्रार्थ किया। शास्त्रार्थ में Kumarilbhatt जीत गए। पंडित को भी लगा कि वैदिक विचारों योग्य है, पर बौद्ध धर्म छोड़ा नहीं। तत्कालीन बौद्ध धर्मी राजा सुधन्वा ने कहा, आपने बुद्धि से शास्त्रार्थ करके दूसरों को हरा सकते हैं, पर अपना मत सिद्ध नहीं होता। इनका सबूत क्या है? Kumarilbhatt नजीक आए हुए पर्वत पर गए और बोले, जो वेद को प्रमाण हो तो मुझे कुछ न तकलीफ हो। कह के पर्वत से कूद गए। गंभीर कसौटी में से सही सलामत बाहर आए। जो वेद को प्रमाण हो तो इसमें जो और तो सब थोड़ी सी शंका बताती है। फक्त भाषा संदेह के कारण उसकी आंख में थोड़ी ईजा आई। उसको वेद के ऊपर पूरा विश्वास होना था। Kumarilbhatt के इस चमत्कार की लोकमानस पर असर नहीं हुई।
लोग क्या कहेंगे ये डर से परंपरा छोड़ने के लिए राजा तैयार नहीं था। वो लोग भी बौद्ध परंपरा छोड़ने के लिए तैयार नहीं हुए। पंडितों ने राजाश्रय छोड़ने के लिए तैयार नहीं। ऋषि तप करता है तो इंद्र को डर लगता है। ऐसे पौराणिक प्रसंगों में गहरा रहस्य है। इंद्र यानी वैभव संपन्न कीर्तिवान को सत्ता चली जाने का डर लगता है। समाज पर अपना अधिकार खत्म होने के डर से तपस्वी यानी ऋषि का मान्यता नहीं देते। सत्ताधारी वैभव संपन्न पंडितों और समाज कोई न कोई कारण से परंपरा छोड़ने के लिए तैयार नहीं थे। Kumarilbhatt के दिव्य चमत्कार की लोकमानस पर असर नहीं हुई। माह महीने में प्रयाग में बौद्ध धर्म का सम्मेलन हुआ। पर धर्म को भी आमंत्रण मिला। भारत में से धर्माचार्य इकट्ठा हो गए। सब पंडित या महापंडितों के बीच Kumarilbhatt ने निर्भयता से खड़े होकर शास्त्रार्थ का आह्वान दिया। बौद्ध पंडितों शास्त्रार्थ में हारने लगे। उसके पास वैचारिक मुद्दे खलास हो गए तो पंडितों ने शोर बकोर करके जोर जोर से धांधल करके Kumarilbhatt को सुना नहीं और धांधल करके उसके आत्मविश्वास को चोट पहुंचाई। डर की वजह से वैदिक संस्कृति के मानने वाले भी एक नहीं हुए और Kumarilbhatt हिम्मत हार गए और देहत्याग का निर्णय किया। देहत्याग के लिए एक नई पर भयंकर पद्धति अपनाई। देहत्याग के लिए जहर नहीं लिया, न तो पर्वत से गिरे, न तो जल समाधि ली, न तो अग्नि में चिता जलाई, पर चावल के भूसे का पर्वत जैसा बना के जलाकर उसके ऊपर बैठ गए। जलते हुए भूसे पर शांत चित्त से Kumarilbhatt बैठे और भगवत स्मरण करने। उनको श्रद्धा थी कि कोई एक वीर समाज में से जरूर आएगा और मेरा अधूरा कार्य पूरा करेगा। देह विसर्जन का ये विचार भयानक था। जीते जीव इसमें जलना नहीं था, पर धीरे धीरे जलना था। यह देख के लोगों को भीड़ इकट्ठा हुई। किसी को भव्यता दिखाई दी, किसी को उपवास किया, किसी ने ये भयानकता न देखने के लिए आंखें बंद कर दी, पर किसी ने हिम्मत नहीं हुई कि आत्मबलिदान रोकने की। Kumarilbhatt ka Atmbalidan चालू था, लेकिन लोग आते देख के अपना अभिप्राय व्यक्त करके चले जाते। पूरे गांव में एक ही चर्चा थी, आत्मबलिदान। लोगों की भीड़ में से एक तपस्वी युवान सन्यासी उस समय आया और पूछा, ये क्या हो रहा है? एक पंडित ब्राह्मण का आत्मबलिदान है, किसी ने जवाब दिया। फिर भी किसी को दुख नहीं होता, क्यों बलिदान दे रहा है? वैदिक संस्कृति समाज में फिर खड़ी करने के लिए आत्मबलिदान है। एक महान तेजस्वी पंडित को ऐसे वैदिक संस्कृति के लिए आत्मबलिदान देख के मन बेचैन हुआ और वंदन किया।
दो कदम आगे बढ़ के आज संन्यासी ने Kumarilbhatt को बलिदान रोकने के लिए विनंती की। ऋषि कुमार, तू अभी बालक है, मेरी इन बातों के बीच में न आ, मेरे लिए दिव्य कार्य में से चलित मत कर। लेकिन मैं ये होने नहीं दूंगा ना, ये बलिदान होके रहेगा। संन्यासी, तेरा नाम क्या है? मेरे लिए हमदर्दी दिखाने वाला कोई ऐसा आया है, ये सोच के मन में समाधान हुआ। मेरा नाम शंकराचार्य। बोलते बोलते दिव्य बलिदान देख के आंखों में आंसू आ गए। ये वही महान आदरणीय श्रीमद आद्य शंकराचार्य ही है। Kumarilbhatt ने कहा, अगर आंसू बहाने हैं तो मेरे लिए नहीं, पर ये वैदिक संस्कृति के ऊपर बहाओ जिसके लिए मैं बलिदान दे रहा हूँ। शंकराचार्य ने देखा कि बाहर का अग्नि है, उससे कहीं ज़्यादा अग्नि Kumarilbhatt के अंतर भीतर में है। जलती हुई चिता में से भस्म लेके मस्तक पर लगा के कहा, आपका ये बलिदान सफल होगा, वैदिक संस्कृति पुनर्जीवित, मूर्ति पूजा फिर खड़ी होगी, ये देह मैला है ऐसा निराशावादी विचार देश के बाहर जाएगा। Kumarilbhatt के पास से प्रेरणा लेके आंख में से आंसू पोंछ दिए और प्रमाण कर, प्रणाम करके शंकराचार्य के जो कार्य करने के लिए जन्म लिया था वो कार्य का श्री गणेश किया और उसने प्रेरणा ली। Kumarilbhatt का अंतःकरण आनंद से भर आया और लगा कि मेरा बलिदान सार्थक हुआ। शंकराचार्य के मन में एक ही बात चलती थी कि मेरी संस्कृति वैदिक संस्कृति को घर घर पहुंचाऊंगा, Kumarilbhatt का भव्य बलिदान सार्थक करूंगा। बुद्ध धर्म का पूरा अभ्यास किया और वैदिक संस्कृति का व्यवस्थित मूलभूत अभ्यास करके तेजस्वी युवा को तैयार किया। सबको वैदिक संस्कृति की महत्ता और दिव्यता समझाई। बौद्ध धर्म का जो विचार था उसको शूद्र यानी कि गलत मानने, जीवन से दूर करने वाली संस्कृति सही नहीं है। लेकिन दुनिया भगवान ने बनाई है, उससे सुंदर है, उसका सौंदर्य का पान करते करते भगवान के पास हम जा सकते हैं। श्रीमद आद्य शंकराचार्य ने अविश्रांत मेहनत करके प्रासादिक जीवन से प्रभु के आशीर्वाद से स्तोत्र की रचना की और वो स्तोत्र घर घर गांव गांव जाके श्लोक समझाए, उनके अर्थ समझा के उसको जीवन में उसका महत्व समझाया और कश्मीर से कन्याकुमारी तक वैदिक संस्कृति का ध्वज लहराया, वैदिक धर्म की पताका लहराई। श्रीमद आद्य शंकराचार्य ने पुनर्जीवित की हुई निष्ठा, तेजस्वी विचारधारा, अलौकिक दिव्य परंपरा जीवंत की। इन स्तोत्र और श्लोक की घर घर में से आवाज़ गूंजने लगी। लोगों को धीरे धीरे वेद का सत्य रहस्य समझन जानने लगे। पंडितों और राजा ने भी अपने विचारधारा बदली। शंकराचार्य ने मूर्ति पूजा का ध्वज लहरा के बुद्ध धर्म को, उनके विचारों को हिमालय की सरहद के बाहर निकाल दिए।
Kumarilbhatt ka Atmbalidan सार्थक किया। साहेब के डेढ़ सौ साल के रहने वाले विचार हमसे जाते नहीं, लेकिन शंकराचार्य ने हजार हजार साल से मजबूत बौद्ध धर्म को उखाड़ फेंका। कितनी अखंडता है। मूर्ति पूजा ध्वज लेके श्रीमद आद्य शंकराचार्य ने पहली पूजा श्री बद्री, बद्री नारायण की की। जब मूर्ति पूजा का जबरदस्त विरोध था, तब सरहद पर मूर्ति पूजा का ध्वज हिम्मत से लहराया। ऐसी ललकार करने वाला कितना महान होगा। इन महानता से दिव्य शंकराचार्य दक्षिण के केरल से श्री बद्रीनारायण पहुँचे। श्री बद्रीनारायण का शंकर मठ श्रीमद आद्य शंकराचार्य के वैदिक संस्कृति का उन्नत विजय का प्रतीक है। Kumarilbhatt के विचार सही थे, पर लोगों में बुद्ध धर्म का जबरदस्त पकड़ थी, इसलिए श्रीमद आद्य शंकराचार्य ने विचारों को नया मोड़ दिया। वैदिक संस्कृति श्रेष्ठ क्यों है, मूर्ति पूजा दिव्य क्यों है, वेद की महत्ता कितनी है, ये सब बातें लोगों को समझाई, लोगों में वैदिक निष्ठा जीवंत की। आज समाज में तेजस्विता लाने के लिए हमें भारत के वो भगवत भक्ति में लीन होने वाले जीवन चरित्र की गाथा फिर से मनन, चिंतन और करनी होगी और इस चरित्र की सफर में हमें आगे बढ़ना होगा, तो ही मानव मानव बन के तेजस्वी जीवन जीने की राह मिलेगी। धर्म सभा में वैदिक धर्म की विजय, विजय घोषणा की। मकर राशि में जब गुरु आएगा तब हर बारह साल में यही कुंभ मेला होगा। हर बारह साल को वैदिक विचार वाले लोग मिलकर विचार विमर्श करेंगे। कुंभ मेला ये वैदिक संस्कृति के लोगों का स्नेह मिलन है। श्रद्धा कम हुई तो फिर से मजबूत करें। कुंभ मेले में अखंड श्रद्धा का दीपक जला के सब मेला पूरा करते हैं। मैं भगवान का लाडला बेटा हूँ, मैं तेजस्वी संस्कृति खड़ी रखूंगा। ऐसी निष्ठा से वैदिक विचारधारा अपनाने वालों का स्नेह मिलन यानी कि कुंभ मेला। वैदिक संस्कृति का कार्य करने वाले जहाँ मिलते हैं वो स्थल ही भूमि पवित्र है। संस्कृति का पुनरुत्थान करने वाले प्रभु के लिए प्रभु के विचार में श्रद्धा को मक्कम मजबूत करने वाले जहाँ मिलते हैं वो तीर्थ स्थल है। तो ही श्रीमद आद्य शंकराचार्य ने पुनर्जीवित किए हुए वैदिक विचारों की पताका ध्वज अनंत काल तक खड़े रख सकेंगे। ऐसा महासंगम निर्माण करने का यश भगवान हम सबको अर्पे, ऐसी प्रभु को प्रार्थना। अस्तु।